हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल Sparsh Classes में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं आपका CTET में जो आपका पेपर आया था 2021 में EVS का पोर्शन, वो हम आपसे डिस्कस करेंगे, जिससे कि आपको ये पता चल सकेगा कि जो आपका EVS का पोर्शन पूछा जाता है आपसे CTET में, उसमें आपसे किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि जो आपका CTET है वो आपका UPTET से थोड़ा अलग रहता है, दोनों सेम नहीं होते हैं। तो जो आपका CTET का क्वेश्चंस का लेवल है वो क्या होता है, उसमें आपसे 15 मार्क्स में आपसे NCERT पूछी जाती है और जो आपसे 15 मार्क्स है उसमें आपसे पेडागोजी पूछी जाती है। बट आपके UPTET में पेडागोजी ज़्यादा नहीं आती है, फिक्स्ड नहीं रहता है, बट आपका CTET में रहता है। तो CTET में आपका 15 मार्क्स से NCERT आएगा और 15 मार्क्स से आपकी पेडागोजी आएगी। तो आप आज इस पेपर से भी देख सकते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो को। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is not a union territory of India? तो आपके इन फोर ऑप्शन में से कौन सी आपकी यूनियन टेरिटरी नहीं है? और एक चीज़ आप ज़रूर याद रखेंगे, एग्ज़ाम में आपको नोट गिवन होता है, लेकिन आप क्या करते हैं, नोट को कहीं भूल जाते हैं और क्वेश्चन पढ़ते हैं कौन सी यूनियन टेरिटरी है। तो ऐसा नहीं करना है, आपको यहाँ पे नोट दिया हुआ है तो इसलिए आप नोट को ध्यान से देखेंगे। तो आपकी जो यूनियन टेरिटरी नहीं है वो क्या है, लद्दाख है, जम्मू एंड कश्मीर है, मणिपुर है या फिर चंडीगढ़ है। तो इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाता है आपका मणिपुर। जो आपका मणिपुर है ये आपकी यूनियन टेरिटरी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which among the following crude oil produce, मतलब यहाँ पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन से कच्चे तेल के उत्पादक हैं। मतलब जो आपका कच्चा तेल है वो कहाँ पे आपका होता है, Bombay high and West Bengal में, असम एंड उड़ीसा में, गुजरात एंड तमिलनाडु में, बिहार एंड बॉम्बे में। तो इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाता है गुजरात एंड तमिलनाडु। यहाँ पे जो आपका कच्चा तेल है, पेट्रोलियम जो है, उसका उत्पादक होता है। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हमारे देश का संविधान निम्नलिखित में से किसके नेतृत्व में बना था? The Constitution of India our country was prepare under the leadership of. तो इसका तो सभी को आंसर पता होगा कि जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन है वो किसके नेतृत्व में बना था। आपका मोहनदास करमचंद गांधी के नेतृत्व में बना था, सरदार वल्लभ भाई पटेल के में बना था, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के में बना था या सर्वपल्ली राधाकृष्णा के में बना था। तो सभी का आंसर होगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, उनके नेतृत्व में आपका जो है कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो बनाया गया था।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, consider the following function for plant. तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चन भी आपसे पूछ लिए जाते हैं स्टेटमेंट बेस, और इस बार चांसेस ज़्यादा हैं कि आपसे इस टाइप के क्वेश्चन पूछ लिए जाएं। तो यहाँ पे देखिए आपका पहला ऑप्शन है कि यहाँ पे आपको बताना है कि जो प्लांट है, जो पौधे हैं, वो क्या कार्य करते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है आपका to give support to the plant, पौधों को सहारा देते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है प्रोवाइड ह्यूमस प्रोवाइड करते हैं, फूड को स्टोर करते हैं, वाटर और मिनरल को एब्जॉर्ब करते हैं, जो खनिज है उनको अवशोषित करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? केवल ए और बी होगा, केवल सी और डी होगा, बी सी डी होगा और ए सी डी होगा। तो देखिए यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, हम क्या बताते हैं आपको टैग वर्ड्स में, हम ओनली बताते हैं कि ओनली जहाँ आ जाए वो आंसर नहीं होगा। तो अब इसका मतलब ये नहीं है कि अगर ओनली कहा है तो इसका मतलब आप यहाँ पे ओनली देखेंगे और कट कर देंगे, ऐसा नहीं है। ओनली आपको ऐसे ऑप्शन में मान के चलना है जहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं और वहाँ पे वो नेगेटिव चीज़ को बता रहा है, तो वहाँ पे आप ओनली को टिक नहीं करेंगे, वो हम आपको बता देंगे, बट यहाँ पे आप ऐसा इसको अप्लाई नहीं करेंगे। तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका होगा ए सी डी। फूड को स्टोर करते हैं, वाटर और मिनरल को एब्जॉर्ब करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Pochampally is a town of southern state in India which famous for it beautiful design, bright colour Pochampally sari and special kind of weave which is called Pochampally. This town is now a part of. तो ये क्वेश्चंस आपके एनसीईआरटी से ही लिए गए हैं, जब आप पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है, बताया है कि पोचमपल्ली जो है भारत के दक्षिण राज्य का एक कस्बा है जो सुंदरता से डिजाइन की गई चमकदार रंगों की पोचमपल्ली साड़ियों और विशेष प्रकार की बुनाई जिसे पोचमपल्ली कहते हैं उसके लिए प्रसिद्ध है। तो यह कस्बा आपका किस राज्य में पड़ता है ये आपको इसमें बताना है। तो आपके पास ऑप्शन है आपका कर्नाटका, आपका केरला, आपका तेलंगाना, आपका तमिलनाडु। तो इनमें से आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? तो ये आपका तेलंगाना राज्य में पड़ता है। जो ये पोचमपल्ली है ये एक बहुत ही अच्छी क्या कहते हैं एक तरह से डिजाइन्स, बुनाई इन सब में होता है। तो ये आपका तेलंगाना में पड़ता है ये राज्य। क्वेश्चन है आपका, select from the following a group eatable each member of which rich in iron. मतलब ऐसा कौन सा खाद्य पदार्थ है जिससे आपको जो लौह तत्व की मात्रा है वो ज़्यादा मिलती है। तो आपके ऑप्शन में फर्स्ट ऑप्शन है आपका जैगरी आंवला टमाटो, नेक्स्ट ऑप्शन है आपका आंवला स्पिनच जैगरी, नेक्स्ट है आंवला कैबेज टमाटो, नेक्स्ट है कैबेज आंवला स्पिनच। हिंदी में भी देख सकते हैं गुड़ आंवला टमाटर, आंवला पालक गुड़, आंवला बंद गोभी टमाटर, बंद गोभी आंवला पालक। तो ये आपका करेक्ट होता है आंवला पालक गुड़। ये आपका क्या है, लौह तत्व आपको इससे ज़्यादा मात्रा में मिलता है। तो ये आंवला जो है, पालक जो है, गुड़ जो है, ये आपकी आयरन की कमी को पूरा करता है। तो आपको ये चीज़ें खानी चाहिए, आपकी सेहत के लिए अच्छी रहती हैं। आयरन की कमी अगर आप में आ रही है तो वो आपकी पूरी हो जाती है। ये क्वेश्चन एनसीईआरटी से ही लिए गए हैं। जब आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो ये मान लीजिए एनसीईआरटी से आपका 15 मार्क्स कवर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, select from the following a group bird each member which is able to see distantly the object 4 times as far. मतलब यहाँ पे पूछा है निम्नलिखित में से पक्षियों का वह समूह चुनिए जिसका प्रत्येक सदस्य हमारी तुलना में 4 गुना अधिक दूरी तक वस्तुओं को देख सकता है। तो आपको बताना है अगर हम किसी चीज़ को देख पा रहे हैं तो उससे 4 गुना दूरी तक की चीज़ वो देख सकता है, वो कौन सा पक्षी है। तो आपके पास ऑप्शन है, फर्स्ट है फाख्ता, कोआ, मोर, नेक्स्ट है बाज, कबूतर, तोता, नेक्स्ट है कोआ, चील, बुलबुल और लास्ट ऑप्शन है आपका बाज, चील और गिद्ध। तो आपका इसका करेक्ट आंसर हो जाता है आपका बाघ, चील और गिद्ध, जिसे आप कहेंगे ईगल, काइट्स और वल्चर। यही वो पक्षी हैं जो किसी चीज को 4 गुना अधिक दूरी तक देख सकते हैं। ये भी आपके एनसीईआरटी से ही है, डायरेक्ट क्वेश्चन है ये आपके। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in which one of the following state most village construct their wooden houses 3 to 3.5 metre above the ground on strong bamboo pillar with sloping roofs. आपको बताना है नीचे दिए गए किस राज्य में ग्रामीण लोग अपनी ढालू छत वाली लकड़ी के मकान मजबूत बांस के खंभों पर बनाते हैं और धरती से 3 से 3.5 मीटर की ऊंचाई पर बनाते हैं। तो ये कौन से घर हैं? शायद मैंने आपको ये वाला कंटेंट कराया हुआ है। तो ये आपके कौन से घर हैं जो आपके बांस के खंभों पर बनाए जाते हैं और ज़मीन से 3 से 3.5 मीटर ऊपर बनाए जाते हैं। राजस्थान के हैं, लद्दाख के हैं, असम के हैं, उड़ीसा के हैं। तो ये आपके असम के घर होते हैं जो आपके इतने फुट ऊंचे पे बनाए जाते हैं क्योंकि वहाँ पे बारिश बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए ये घर यहाँ पे इतनी ऊंचाई पे बनाए जाते हैं बांस के खंभों पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है आपसे, भारत के मानचित्र में दिल्ली की स्थिति के सापेक्ष गांधीनगर गुजरात की राजधानी और पटना बिहार की राजधानी की दिशाएं क्रमशः हैं। अब आपको यहाँ पर बताना है कि जो आपकी मतलब लोकेशन है, Delhi of map in India, the direction of location of Gandhinagar, Delhi के मुताबिक जो आपकी लोकेशन है Gandhinagar capital of Gujarat and Patna capital of Bihar, इनकी जो डायरेक्शन है वो क्या है।
ऑप्शन आपके पास है south east, south west, next है आपका south west and south east, next है आपका north east and south west, and last है आपका south west and north east. तो जो ये आपकी डायरेक्शन है ये आपकी होगी south west and south east. अगर दिल्ली से आप देखते हैं तो ये जो कैपिटल है आपकी गांधीनगर और आपकी पटना, ये साउथ वेस्ट और साउथ ईस्ट में आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Which one of the following did experiment with pea plant and found the pea plant has some traits which come in pair, such as rough or smooth, tall or short, yellow or green, etc.? निम्नलिखित में से किसने मटर के पौधों के साथ प्रयोग किए और यह पाया कि मटर के पौधे में कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जो जोड़ियों में पाए जाते हैं, जैसे चिकने या खुद-, खुरदरे, लंबे या बौने, पीले या हरे। तो ये चीज़ किसने कही है, मतलब किसने इस पे प्रयोग किया था, किसने एक्सपेरिमेंट किया था, आपको इसमें ये बताना है। तो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन ने इस पे एक्सपेरिमेंट किया था, या आपके ग्रेगर जॉन मेंडल ने किया था, या आपके जॉर्ज मेस्टर ने किया था, या चार्ल्स डार्विन ने किया था। तो आपको बताना है कि किसने आपका मटर के पौधे पे एक्सपेरिमेंट किया था। तो इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाता है ग्रेगर जॉन मेंडल ने आपका इस पे एक्सपेरिमेंट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन है आपका which of the following is one of the six themes suggest-, suggested in EVS syllabus as per NCF 2005। तो आपको इसमें बताना है कि इसमें से कौन सी आपकी EVS की थीम है जो आपके सिलेबस में सजेस्टेड थीम्स होती हैं। तो अगर आपने थीम्स पढ़ ली होंगी तो आप इजीली बता देंगे, अगर नहीं पढ़ी हैं तो हम आपको आगे कंटेंट्स वीडियो में सब चीज़ें क्लियर कर देंगे। तो अभी हम आपको ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि किस टाइप का पेपर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। तो बहुत सिंपल है, 15 मार्क्स तो ये मान लीजिए आपके हाथ में है। अगर आपको पेडागोजी में दिक्कत है ना तो एनसीईआरटी अगर आपने पढ़ी है तो 15 मार्क्स आपके कंप्लीट आने ही आने हैं। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाता है things we make and do. तो things we make and do आपकी थीम है, 6 थीम में से एक थीम है जो आपकी यहाँ पे करेक्ट हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा what should be avoided in anecdotal record. तो हम किस चीज को अवॉइड करेंगे अपने एनेक्डोटल रिकॉर्ड में लिखने से। तो उपाख्यान अभिलेख में क्या नहीं दर्ज करना चाहिए। सबसे पहला पॉइंट है आपका identify mainly problematic situation. Next option है आपका making statement of judgement. Next option है आपका identify strength and weakness. And next option है आपका identify child area of interest and relationship. तो इसका आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन फर्स्ट ए और बी। तो यहाँ पे आप प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन जो है उसको आइडेंटिफाई नहीं करेंगे या फिर आप स्टेटमेंट जजमेंट नहीं देंगे। तो यहाँ पे ये आपका ऑप्शन हो जाता है करेक्ट।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how will you plan for an integrated EVS classroom. तो देखिए ये आपके अब आपके जो पेडागोजी होता है ना, उस टाइप के क्वेश्चन ये होते हैं आपके जो पेडागोजी में पूछे जाते हैं। तो आपको बताया था 15 मार्क्स में आपकी सब्जेक्ट की पेडागोजी पूछी जाती है और 15 मार्क्स में आपसे कंटेंट पूछा जाता है। तो EVS में यही है आपका 15 मार्क्स में पेडागोजी हो गया, 15 मार्क्स में आपसे एनसीईआरटी का कंटेंट पूछा जाएगा। तो आपका यहाँ पे पूछा है how will you plan for an integrated EVS classroom. आप एक एकीकृत EVS कक्षा के लिए कैसे योजना बनाएंगे? अगर आपको एक इंटीग्रेटेड क्लासरूम बनाना है तो उसके लिए आपकी योजना क्या होगी? तो आपको अगर पेडागोजी सॉल्व करनी है तो आपको यहाँ पे ये सोचना चाहिए कि आप एक टीचर हैं, क्या है, आप एक टीचर हैं और आपको उस टाइम पे करना क्या चाहिए अगर आपके सामने ये समस्या आती है। तो आप तो आपका ऑप्शन है combine two or more subject area into one lesson, एक पाठ में दो या दो से अधिक विषय क्षेत्रों को मिलाएंगे। Separate all the subject into a different plans, अलग योजनाओं में सभी विषय को अलग करेंगे। Arrange separate teacher for science and social science, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान के लिए अलग अध्यापक का प्रबंधन करेंगे। Arrange separate teacher specialising in environmental science, पर्यावरण विज्ञान के लिए अलग अध्यापक का प्रबंधन करेंगे। तो यहाँ पे आपको बताना है इंटीग्रेटेड एजुकेशन के बारे में, इंटीग्रेटेड क्लासरूम के बारे में सोच के आपको इसका आंसर करना चाहिए। तो इसका जो आपका सबसे अच्छा बेस्ट ऑप्शन रहेगा वो रहेगा कंबाइन टू और more subject area into one lesson, जहाँ पे आप दो तीन लेसन जो हैं आपके विषय हैं उनको एक में ही कंबाइन करके पढ़ा रहे हैं, तो इससे आप क्या कर रहे हैं, बच्चे के लिए इजी कर रहे हैं चीज़ें। कहीं ना कहीं वो दो तीन चीज़ों को एक साथ समझ पाएगा, उसे समझ में आएगी, उसके लिए ईजी हो जाएगी चीज़ें। तो ये क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, जो चीज़ बच्चे के लिए सही है। देखिए इसमें बहुत सारे क्वेश्चन उठते हैं कि चाहे बच्चा कैसे भी कर ले बट हमें तो उसका साथ देना है। तो ये सच्चाई है, आपको CTET का पेपर अगर देना है ना, ये सोच लीजिए अगर आपकी गलती भी है तो भी आपको बच्चे का फ़ायदा देखना है, उसके लिए बेटर होनी चाहिए वो चीज़, आपके लिए हो या ना हो ये मैटर नहीं करता, उसके लिए बेटर होनी चाहिए। तो उसी अकॉर्डिंग आपको आंसर करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तो क्वेश्चन में पूछा है Puneet give his class fifth learner an outline of human body and ask them to draw the digestive system before teaching chapter on food. Puneet wanted to. तो इसमें कहा है पुनीत अपनी कक्षा के पांच के शिक्षार्थियों को मानव शरीर की एक रूप रूपरेखा दी और उन्हें भोजन विषय पढ़ाने से पहले पाचन तंत्र को बनाने को कहा। तो अगर वो पाचन तंत्र को बनाने के लिए कह रहा है तो वो यहाँ पे क्या चाहता है बच्चों से?
Test if learner could make label diagram, ये देखना चाहता है कि बच्चे जो से मतलब अच्छे से डायग्राम को बना पा रहे हैं। या फिर elicit to learner idea about digestion, पाचन से संबंधित शिक्षार्थी के विचारों को प्राप्त करना चाहता है। Identify learner with good drawing skills, ये देखना चाहता है कि शिक्षार्थी के अंदर जो ड्राइंग की स्किल्स हैं वो अच्छी हैं नहीं है। Evaluate learner on the process of digestion, पाचन की प्रक्रिया पर शिक्षार्थियों का मूल्यांकन करना चाहता है। तो अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो आपको कौन सा ऑप्शन सबसे बेस्ट लगता है वो आपको यहाँ पे चॉइस करना चाहिए। और जो ऑप्शन है वो कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स के लिए भी अच्छा होना चाहिए कि उनका फ़ायदा हो उसमें, तो वो कौन सा ऑप्शन है आपके अकॉर्डिंग। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा यहाँ पे होगा आपका सेकेंड ऑप्शन। इससे क्या होगा, जो आपका टीचर है पुनीत है वो बच्चों के विचारों को प्राप्त कर पाएगा कि हर बच्चे के माइंड में क्या विचार है डाइजेशन से रिलेटेड। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं बच्चे की भी कहीं ना कहीं हेल्प करेगी। अगर उसके विचार हैं तो अपने विचारों को रख पाएगा। ऐसा नहीं है कि टीचर आने आना आया और पढ़ाना स्टार्ट कर दिया, बच्चे से कुछ भी उसके विचारों से रिलेटेड कुछ भी नहीं पूछा, अपनी बात उसके ऊपर थोप दी। अब बच्चे के विचार यहाँ पता चलेंगे तो बच्चे को एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है, तो यहाँ पे ये आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following is not correct with respect to formative assessment. निम्नलिखित में से क्या रचनात्मक आकलन के लिए संबंध में सही नहीं है? मतलब आपका जो रचनात्मक आकलन होता है उसके लिए सही क्या नहीं है। तो मैंने कहा है नोट को भूल मत जाना, नोट ज़रूर याद रखना है आपको। तो आप मैं इसको ये बताना, अगर आपको ये पता है सही क्या है तो आप सही नहीं है वो भी पता लगा लेंगे। तो देखिए आप, आपका ऑप्शन क्या है, it is to be reported in every quarter of report card. Report card के प्रत्येक तिमाही में इसकी सूचना दी जानी चाहिए। नेक्स्ट है, it help the teacher in taking timely action for enhancing learner. अधिगम को सृजन करने के लिए यह अध्यापक को समय पर कार्रवाई करने में मदद करता है, बिल्कुल सही बात है। It is to monitor student progress, इनको छात्रों को प्रगति की निगरानी करनी है, सही है। Any information on learning of child can help formative assessment, बच्चे के सीखने की कोई भी जानकारी रचनात्मक आकलन में मदद कर सकती है, तो ये भी सही है। आपको बताना क्या था कि क्या करेक्ट नहीं है, तो आपका फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Samita wanted to sanitize her learner about gender disparity and stereotype related to work. What should Samita choose to do in her class from the following suggestion? एक मतलब समिता है अपने शिक्षार्थियों को कार्य से संबंधित लैंगिक विषमता और रूढ़िवादी छवियों के प्रति संवेदनशील करना चाहती है। समिता को निम्नलिखित में से अपना कक्षा में क्या करना चाहिए अगर वो ऐसा करना चाहती है? सबसे पहला ऑप्शन है presenting student with stereotypical model, रूढ़िवादी मॉडलों को छात्रों को प्रस्तुत करें। Show flash card of different kind of work, विभिन्न प्रकार के कार्यों के फ्लैश कार्ड दिखाए।
Ask only boys to sweep the classroom daily, केवल लड़कों से प्रतिदिन कक्षा को साफ करने को कहे। Invite students mother to class who is a auto driver, एक छात्र की माँ को कक्षा में आमंत्रित करें जो ऑटो चालक है। तो यहाँ पे अगर आपको स्टीरियोटाइप को अब मतलब हटाना है, अब ये स्टीरियोटाइप क्या होता है, स्टीरियोटाइप आप समझ लीजिए, स्टीरियोटाइप एक तरह से रूढ़िवादी सोच है जो हमारे माइंड में बनी हुई है। क्या बनी हुई है कि जो बॉयज़ हैं वो क्या करेंगे, जॉब करेंगे, और जो वुमेन्स हैं वो क्या करेंगी, घर का काम करेंगी, रसोई का काम करेंगी, खाना बनाएंगी, बच्चों को पाल पोस के बड़ा करेंगी। ये काम किसका है, वुमेन का है। तो ये पहले से ही सोच चलती हुई आ रही है, किसी के माइंड में ये नहीं है कि हाँ एक वुमेन भी जॉब कर सकती है और एक मैन भी घर का काम कर सकते हैं, दोनों बराबर का काम कर सकते हैं अगर दोनों करना चाहें तो। तो यहाँ पे इसलिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है कि छात्र जो एक ऑटो चालक हैं, एक बच्चे की मदर हैं, उन्हें प्रस्तुत करेंगी, जिससे बच्चों के माइंड में आएगा कि हाँ जो काम मैन करते हैं वो वुमेन भी कर सकती हैं, और इसी तरह से ऐसा भी कर सकती हैं, एक फादर हैं जो अपने घर में खाना बनाते हैं, तो ये भी वो दिखा सकती हैं, जिससे क्या पता चलेगा ज़रूरी नहीं है कि वुमेन ही खाना बनाएंगी, ऐसा भी हो सकता है कि उस घर में फादर खाना बनाते हैं और मदर क्या करती हैं, जॉब करती हैं। तो ये चीज़ बच्चों को हम दिखाते हैं, तो इससे क्या होता है, एक रूढ़िवादिता जो है वो खत्म हो जाती है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कक्षा पाँच के समयन आमतौर पर अपना दिया हुआ कक्षा का कार्य नहीं करते हैं, मुद्दे को हल करने का सबसे अच्छा उपाय हो सकता है। तो यहाँ पे एक बच्चा है जो अपने होमवर्क को नहीं करके लाता है, तो उसका सबसे अच्छा मतलब आप विकल्प यहाँ पे चुन के बताइए कि आप क्या करेंगे। और आपको जो आंसर करना है वो ये सोच के करना है कि आप एक टीचर हैं और अगर आपके पास एक बच्चे की ऐसी सिचुएशन है तो आप ऐसा मतलब यहाँ पे आपको ये नहीं है कि स्ट्रिक्ट टीचर बन के आप कुछ भी करेंगे, बच्चे के चांटा मारेंगे, बच्चे को स्कूल से क्लास से बाहर कर देंगे, ये सब ऑप्शन आप नहीं ट्रीट करेंगे। यहाँ पे आपको वो देखना है जो बच्चे के लिए सही हो। तो ऑप्शन है आपका talk to him to find his difficulty and adjust class work accordingly. उसकी कठिनाई का पता लगाने और उसके अनुसार कक्षा कार्य को समायोजित करने के लिए उससे बात करेंगे। तो देखिए ये ऑप्शन करेक्ट है, सही बात है इसमें, बट हमें इसमें ऐसा नहीं करना है कि पहला ऑप्शन देखा और राइट कर दिया, क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन ज़्यादातर सब सही होते हैं, बट आपको निकालना कौन सा होता है जो बेस्ट होता है। नेक्स्ट ऑप्शन है make another child help complete his work, दूसरे बच्चे को उसका काम करने में हेल्प करेंगे, तो ये भी कहीं ना कहीं सही रहता है।
Talk parents and counsel them, उसके माता पिता से उसकी मतलब बात करेंगे और काउंसिल करेंगे उसको। Give him alternative and simpler homework, उसे अल्टरनेटिव या सिंपलेस्ट होमवर्क दे देंगे। तो आप ये बताइए, अगर आपको इसमें से सही और अच्छा विकल्प चूज करना है तो आप क्या करेंगे? तो आप पहला ऑप्शन लेंगे। हमें किसी से कुछ नहीं कराना, ना हम कहेंगे बच्चे उसकी हेल्प करें, ना हम कहेंगे पेरेंट्स उसकी हेल्प करें। ये हो जाता है आपका बाद की चीज़ें। जब आपके हाथ में कुछ चीज़ नहीं रहती, कंट्रोल आपके हाथ में नहीं होता, तब पेरेंट्स तक बात जाएगी। तो आप सिंपली पहले बच्चे से पूछेंगे कि क्या प्रॉब्लम है, क्यों आप अपना होमवर्क करके नहीं लाते हैं, क्या होमवर्क आपको हार्ड दिया जा रहा है, क्या आपको समझ में नहीं आ रहा है जो क्लास में आपको कराया जा रहा है। तो ये सब आप बच्चे से डिस्कस करेंगे। जब आपको उसकी प्रॉब्लम पता चल जाएगी, उसकी प्रॉब्लम को पता करने के बाद आप कुछ ना कुछ चेंज करेंगे अपने करिकुलम में। तो ये यहाँ पे आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Muskan organized a debate on the topic use of diesel vehicle in transportation should be prohibited. What is the purpose of organizing debate by Muskan in classroom? Muskan ने परिवहन में डीजल वाहनों का उपयोग निषिद्ध होना चाहिए विषय पर एक वाद विवाद का आयोजन किया। मुस्कान के द्वारा इस विषय पर कक्षा में वाद विवाद के आयोजन का उद्देश्य क्या है? तो यहाँ पे वो इन सब चीज़ों के लिए मना कर रही है कि ये पेट्रोल वगैरह को ख़त्म करना चाहिए। इसका जो डिबेट है उसका उद्देश्य क्या था, वो यहाँ पे क्या करना चाह रही है। She want to sanitize student on the need to ban diesel vehicle completely in transportation. वह पूरी तरह से परिवहन में डीजल वाहनों पर प्रतिबंधन लगाने की आवश्यकता पर छात्रों को संवेदनशील बनाना चाहती है। It would help to knowing student view and correcting them. यह छात्रों के विचारों को जानना और उनके सही करने में मदद करेगा। She want to sanitize student on advantage of using modern vehicle. वह आधुनिक वाहनों के उपयोग के लाभों पर छात्रों को संवेदनशील बनाना चाहती है। It help student to appreciating multiple perspective on the issue. यह इस मुद्दे पर छात्रों को कई दृष्टिकोणों की सराहना करने में मदद करता है। तो आपको इसमें से बिल्कुल बेस्ट आंसर निकालना है जो आपके लिए बेस्ट है। तो यहाँ पे जो ये डिबेट चली है, इस डिबेट से क्या सबसे ज़्यादा अच्छा होगा? तो इसका सही ऑप्शन होगा it help to student appreciating multiple perspective. जब ये डिबेट होगी तो बच्चों के माइंड में नए नए मतलब एक तरह से क्वेश्चंस भी आएंगे, समझ भी आएगी, तो ये सबसे ज़्यादा बेस्ट होगा उनके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, multiple skill in EVS help develop. EVS में मानचित्रण कौशल, मतलब यहाँ पे जो मैपिंग स्किल, सॉरी मल्टीपल नहीं है, मैपिंग स्किल्स है। Mapping skills in EVS help develop. Mapping से क्या होता है? ड्राइंग लैंडस्केप, लैंडस्केप खींचने के कौशल को विकसित करता है। The skill of predicting and calculating, हमारा पूर्वमान और गणना के कौशल को विकसित करता है। रिकॉर्डिंग स्किल्स को अच्छा करता है। Understanding of relative position of place. तो इसमें आपका करेक्ट आंसर इजी है, तो सबको ही पता होगा कि जो हमारा मैपिंग है वो कहीं ना कहीं हमारी पोजीशन और प्लेस जो है उससे रिलेटेड अंडरस्टैंडिंग हमारे अंदर लेकर आता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the integrated nature of EVS help. EVS की एकीकृत प्रकृति क्या सहायक है? Reduce the curriculum load and introducing specific topic, पाठ्यचर्या के भार को कम करने और विशिष्ट प्रकरणों को पेश करने में। Reducing curriculum load and help children to learn meaningfully, पाठ्यचर्या के भार को कम करने और शिक्षार्थियों को सार्थकतापूर्वक सीखने में। Follow child centre approach and introducing large number of concept, शिक्षार्थी केंद्रित उपागम का पालन करने और संकल्पनाओं की अधिक संख्या का परिचय देने में। Learn from information and description provided, दी गई सूचनाओं और विवरण से सीखने में। EVS मतलब आपको इंटीग्रेटेड नेचर बताना है। इंटीग्रेटेड नेचर जो है EVS का हेल्प करेगा, कैसे हेल्प करेगा ये आपको बताना है। तो जो इसका आपका करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका reducing curriculum load and help children to learn meaningfully. बच्चे पे जो करिकुलम का लोड है वो हमें क्या करना है, कम करना है, और एक जो लर्न कर रहे हैं बच्चे मीनिंगफुली चीज़ों को सीख पाएँ ऐसा करना है। तो ये आपका सही और बेस्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a broad indicator of EVS assessment. तो यहाँ पे नोट बोला है, नोट मतलब नहीं है, EVS असेसमेंट का इंडिकेटर नहीं है। Cooperation, concern of justice, concern for equality, concept mapping. तो यहाँ पे आपका जो यहाँ पे ऑप्शन होगा कंसेप्ट मैपिंग, इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, there is a paragraph in class fifth EVS text book based on Al Biruni observation of construction of pond in India some thousand year ago. What would be the purpose of including this paragraph? कुछ हजार साल पहले भारत में तालाबों के निर्माण में अल-बरूनी के अवलोकन के आधार पर कक्षा पाँच के EVS के पाठ्य पुस्तक में एक अनुच्छेद है। ये आपका क्लास फिफ्थ की एनसीईआरटी बुक का क्वेश्चन है। इस अनुच्छेद को शामिल करने का उद्देश्य होगा, यह इतिहास के स्रोतों की पहचान करने में शिक्षार्थियों की मदद करता है। It's help learner to identify source of history. जो मतलब आप ये देखेंगे पॉन्ड्स वगैरह की पहले तालाबों में ऐसा होता था, इस टाइप की चीज़ें देखेंगे तो ये हेल्प करेगा आपको हिस्ट्री की सोर्स को पता करने में हेल्प करेगा। It help learner to improve their recording observation. ये मतलब शिक्षार्थियों के अवलोकन की रिकॉर्डिंग में सुधार करने में मदद करता है। It help to learner appreciate technology present in India some one thousand year back. यह शिक्षार्थियों को कुछ एक हज़ार साल पहले भारत में मौजूद तकनीक की सराहना करने में मदद करेगा। It help learner to appreciate the role of evidence in history. यह शिक्षार्थियों के इतिहास में साक्ष्य की भूमिका की सराहना करने में मदद करेगा।
तो बताइए इसका आंसर क्या आपका सही होगा। तो यहाँ पे आपको इसमें ये एक चीज़ समझिए कि आप जब इस पॉइंट को समझेंगे आपके अपने फिफ्थ क्लास की EVS में, तब आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा कि जो एक आपका ये था मतलब जो अलबरूनी थे ये आए थे, तब इन्होंने हमारे जो मतलब पॉन्ड वगैरह का सिस्टम होता था जहाँ पे हम पानी को संरक्षण करते थे, तो उसकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ करी थी। और इसके इस चैप्टर को पढ़ाने का हमारा उद्देश्य क्या है वो हमें इसमें बताना है। तो इसमें उद्देश्य हमारा जो है वो हो जाएगा कि help learner to identify source of history और हेल्प लर्नर अप्रिशिएट टेक्नोलॉजी के बारे में बच्चों को पता चलेगा, वो कहीं ना कहीं उनके बारे में जान पाएंगे, उन्हें मदद मिलेगी। तो ये आपका आंसर हो जाता है ए सी डी आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अपनी कक्षा में 50 से अधिक छात्रों के साथ वाणी उन्हें एक ऐसी गतिविधि में जोड़ना चाहती है जिसमें सीखने को बढ़ाने के लिए अधिकतम संख्या में इंद्रियां शामिल हो। तो मतलब यहाँ पे जो आपकी मतलब कोई टीचर है वो बच्चों को इस तरह से एक्टिविटी देना चाहती है जिसमें उनके सेंसेस जो हैं वो ज़्यादा सेंसेस के द्वारा अपनी लर्निंग कर पाएँ। तो यहाँ पे आप बताइए क्या सुटेबल पर्पस है। Inviting resource person from community to demonstrate their skills, एक मतलब एक किसी पर्सन को बुलाएंगे जिससे हम कुछ ना कुछ एक्टिविटी डेमोन्स्ट्रेशन कराएंगे। Encouraging group discussion, group discussion करेंगे। Using small classroom for relevant AV material, organising field trip to nearby place. तो आपका सबसे बेस्ट ऑप्शन इसमें क्या होगा? तो सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा जहाँ पे बच्चा कहीं ना कहीं अपने सेंसेस के द्वारा सीखेगा, जहाँ पे हम उसे फील्ड ट्रिप पे लेके जाएंगे, एक ऐसी प्लेस पे लेके जाएंगे वहाँ वो देख के आ, फील करेगा चीज़ों को, टच करेगा चीज़ों को, तो वहाँ पे उसे वो चीज़ें समझ में आएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Why does Ikra encourage her learner to read newspaper and magazine in EVS? Iqra अपने शिक्षार्थियों को EVS में समाचार पत्रों और पत्रिकाओं को पढ़ाने के लिए क्यों प्रोत्साहित करती है? तो आपको ये बताना है क्यों प्रोत्साहित कर रही है। These are entertaining, entertaining resources available. These help learner to engage with real world. They help learner to become independent. They help learner become competitive. तो इसका आंसर तो आप भी इजीली कर सकते हैं, इसमें कुछ ऐसा समझने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली है, वो डेली बच्चों को न्यूज़पेपर पढ़ाने के लिए, मैगजीन पढ़ाने के लिए इसलिए प्रोत्साहित करती है जिससे कि बच्चा अपनी रियल वर्ल्ड से कनेक्ट रह सके। अब देखिए, हम में अगर आपको मतलब जितने भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आपको न्यूज़पेपर पढ़ने की आदत है या आप न्यूज़ पढ़ते हैं या एग्जाम के लिए भी आपको पढ़ना पड़ता है, तो उसका रीज़न क्या है, जिससे कि आपके एनवायरनमेंट में, आपकी इकोनॉमी में क्या चीज़ें चल रही हैं, क्या हो रहा है, इससे आप अवेयर रहें। अपनी रियल लाइफ से एक तरह से आप रियल वर्ल्ड से अवेयर हो सकें, कनेक्टेड रह सकें, इसलिए आप पढ़ते हैं। तो इसी तरह से बच्चों को भी ये चीज़ें हम स्टार्टिंग से इसलिए पढ़ाने की कोशिश करते हैं जिससे वो अपनी रियल वर्ल्ड से कनेक्ट रह सके और कहीं ना कहीं कुछ सीख सके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Questioning as a strategy in teaching learning EVS is used for. पर्यावरण अध्ययन में प्रश्न करने को एक युक्ति के रूप में उपयोग किया जाता है। Maintaining discipline, drawing attention, promoting adherence to rules, arousing curiosity in classroom. जो हम क्वेश्चनिंग करते हैं, मतलब हमारी जो टीचिंग स्ट्रेटजी है, हम पढ़ा रहे हैं बच्चों से क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, तो ये एक तरह से क्वेश्चंस पूछना क्या होता है, क्वेश्चंस पूछना होता है बच्चे के अंदर एक क्यूरियोसिटी को डेवलप करना। तो आप याद करिए जब हम छोटे थे तो हम अगर क्लास में मैम क्वेश्चंस पूछती हैं तो अगर हमें आता होता है तो हम बहुत ज़्यादा खुश होते हैं कि इसका आंसर तो हम ही करेंगे। तो हर बच्चा कहता है मैम हमें पता है, मैम हमें पता है, मैम हमें पता है, हम बताएंगे, हम बताएंगे। तो ये क्या है, बच्चे के अंदर एक क्यूरियोसिटी जाग रही है, क्लास में उसका इंटरेस्ट डेवलप हो पा रहा है। कहीं ना कहीं अगर एक बच्चा पढ़ता भी नहीं है ना, अगर उसे भी आता होगा तो वो भी ये सोचेगा कि हाँ मैं भी बताऊं आंसर, क्योंकि कहीं ना कहीं उसके अंदर एक क्यूरियोसिटी जागेगी, एक जिज्ञासा बनेगी बताने की। तो ये बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in which one of the following state meaning of Torang is jungle. तो आपका एक ऐसा स्टेट है जिसमें तोरांग जो है उसे जंगल कहते हैं। तोरांग का अर्थ आपका जंगल होता है, तो वो कौन सा आपका स्टेट है आपको बताना है। तो आपके पास ऑप्शन है आपका असम है, आपका उड़ीसा है, आपका मिजोरम है या आपका झारखंड है। तो इसका आपका जो करेक्ट आंसर है वो आपका झारखंड है। तो झारखंड को आप, झारखंड में जो तोरांग है उसे आप क्या बोलते हैं, अपना जंगल बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, your house is located in at X and your school is located at Y. यहाँ पे बताया है कि आपका जो घर है वो एक्स पे लोकेटेड है और आपका जो स्कूल है वो वाई पे लोकेटेड है। Along your school just opposite but your can not go straight. जो आपका स्कूल है जस्ट अपोजिट है but you can not go straight, आप सीधे नहीं जाते क्योंकि of the busy highway in between, एक हाईवे है बीच में वो बहुत ज़्यादा बिजी है तो इसलिए आप सीधे नहीं जाते हैं। सो तो एक बार देखिए, क्लियर देखिए, इस क्वेश्चन में आपको कहा है कि आपका घर है एक्स, ठीक है, आप एक्स से जा रहे हैं 125 मीटर साउथ में, साउथ में आप जाएंगे, उसके बाद आप ईस्ट में 100 मीटर चलेंगे, 100 मीटर चलने के बाद आप फिर से ऊपर जाएंगे, नॉर्थ में 125 मीटर आप नॉर्थ में जाएंगे, तो आप अपने स्कूल पर पहुंच जाएंगे। तो आपने देखा था अपोजिट था स्कूल आपका, तो अब आपका जो स्कूल का और घर का डिस्टेंस है वो कितना है, वो आपका 100 मीटर है। अब क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि जो आपका स्कूल है, स्कूल से अगर आपके घर की डायरेक्शन पूछी जाती है तो आपका घर कहाँ पड़ेगा। तो जब आप यहाँ पर वाई प्लेस पर हैं तो आपका जो घर है वो आपका ड्यू टू वेस्ट होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा 100 मीटर ड्यू टू वेस्ट। तो ये एक क्वेश्चन आपका रीजनिंग का ज़रूर पूछा जाता है, तो इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है कि आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तो एक क्वेश्चन तो आपका डायरेक्शन का पूछ लिया जाता है और एक क्वेश्चन आ जाता है आपका टाइम से रिलेटेड। तो इस क्वेश्चंस को आप सोल्व करके देंगे क्योंकि यहाँ पे सोल्व नहीं हो पा रहा है, इसको आप कमेंट में आंसर बताएंगे इसका क्या होगा। अगर आप नहीं कर पाते तो आपको सॉल्यूशन हम प्रोवाइड करा देंगे। तो इसका जो आंसर है वो हम आपको बता देते हैं। इसका जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो आपका होगा 38.5 किलोमीटर पर आवर। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है आप इसको देख लेना, 38.5 किलोमीटर पर आवर इसका आपका करेक्ट आंसर होगा। अदरवाइज इस टाइप के क्वेश्चंस हम आपको सॉल्व करा देंगे बाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Which one of the following statement is not true for honey bees and beehives? नीचे दिए गए कौन से कथन मधुमक्खियों और छत्तों के विषय में सही नहीं है? प्रत्येक छत्ते में एक रानी मक्खी होती है जो अंडे देती है, ये बात बिल्कुल सही है। आप जब पढ़ेंगे मधुमक्खियों के बारे में अपनी एनसीईआरटी में तो आपको पता चल जाएगा। नर मधुमक्खियां छत्तों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होती हैं, तो यहाँ पे ये कथन आपका गलत होगा। छत्ते में बहुत सारे काम करने वाली मक्खियाँ होती हैं, ये भी सही है। छत्ते में केवल कुछ नर मक्खियाँ होती हैं, ये भी सही है। तो ये आपका गलत है। जो हनी बीज होती है उसमें मेल इतनी इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं करती हैं, वो तो छोड़ के चली जाती हैं, बल्कि बाद में मेल करती नहीं बोलेंगे, करता बोलेंगे, सॉरी। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है आपका आज की इस वीडियो का। Today we can not think of food without chillies, these are were brought to our country by trader coming from. आज हम मिर्ची के बिना भोजन की कल्पना भी नहीं कर सकते, इस व्यापारी हमारे देश में लाए थे। मतलब हम जो मिर्च खा रहे हैं उसके बिना हमारे, मतलब जब आप देखते हैं खाने में अच्छी मिर्ची नहीं है तो हमें लगता है कि टेस्ट नहीं है। तो ये अगर अब ये बताइए ये कौन लेके आया था? अफगानिस्तान से आई थी, इंग्लैंड से आई थी, दक्षिण अमेरिका से आई थी या दक्षिण अफ्रीका से आई थी? तो जो मिर्च है वो आपकी आई थी दक्षिण अमेरिका से, जिसके कारण आपके खाने में टेस्ट आता है। तो यही चीज़ है आपकी कहाँ से आई थी, दक्षिण अमेरिका से आई थी। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिन्हें आप पूछ लेते हैं मतलब एग्जाम में, वो आपके एनसीईआरटी में आपको गिवन है। तो I hope आपको आज पता चला होगा किस टाइप के क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो एनसीईआरटी को आपको फॉलो करना है, हम आपको कराएंगे, और आपको अपनी पेडागोजी को करना है। पेडागोजी को देखिए, पेडागोजी तो आपका है कि आप जितना ज़्यादा सॉल्व करेंगे उतना ज़्यादा आपकी अंडरस्टैंडिंग बनेगी। सबसे पहले पेडागोजी का आपका प्रीवियस ईयर ही होता है, प्रीवियस ईयर से आपका बहुत बेसिक क्लियर हो जाता है, फिर आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस लगा सकते हैं और हम आपको कंटेंट कराते रहेंगे। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए और कमेंट करिए। अगर आपको कोई डाउट है कमेंट करिए, हमसे पूछिए। अगर कोई भी कंफ्यूजन है या कोई भी आपको कंटेंट वीडियो चाहिए, EVS से रिलेटेड कोई और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो वो आप बता सकते हैं। Thank you so much.